पहली सुर्खी असम से है, जहाँ देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दौरे पर पहुँचे थे। पीएम मोदी ने कार्बी आंगलोंग जिले में माजा पशु चिकित्सा महाविद्यालय, वेस्ट कार्बी आंगलोंग कृषि महाविद्यालय, Ampani West Karbi Anglong government college सहित कई शिक्षण संस्थानों और दूसरी योजनाओं की आधारशिला रख दी। इसके अलावा दिफू में एक रैली को भी संबोधित किया। ये दूसरा जिला है। कैंसर सेंटर के उद्घाटन के बाद पीएम मोदी ने कहा कि अस्पताल आपकी सेवा में है, लेकिन अगर ये नए अस्पताल खाली रहेंगे तो मुझे खुशी होगी। मैं आपके स्वास्थ्य के लिए प्रार्थना करता हूँ। हमारी सरकार ने योग, फिटनेस, स्वच्छता के साथ साथ स्वास्थ्य की देखभाल पर भी ध्यान केंद्रित किया है। देश में नए टेस्टिंग सेंटर्स भी खोले जा रहे हैं। प्रधानमंत्री यहाँ जल जीवन मिशन का भी उन्होंने जिक्र कर दिया। कहा कि जल जीवन मिशन शुरू होने से पहले तक यहाँ दो प्रतिशत से कम गांवों के घरों में पाइप से पानी पहुँचता था। वहीं अब 40 फीसदी परिवारों तक पाइप से पानी पहुँच चुका है। मुझे विश्वास है कि जल्द से जल्द असम के हर घर तक पाइप से पानी पहुँचने लगेगा। इसके अलावा प्रधानमंत्री ने आफस्पा पर भी अपनी बात रखी, सुनिए।
लंबे समय तक arm forces special power act AFSPA north east के अनेक राज्यों में रहा है, लेकिन बीते आठ सालों के दौरान स्थायी शांति और बेहतर कानून व्यवस्था लागू होने के कारण हमें आफ्सा को नॉर्थ ईस्ट के कई क्षेत्रों से हटा दिया है। हालात को ऐसे संभाला गया कि आज असम के 23 जिलों से आफ्सा हटा दिया गया है।
दूसरी सुर्खी भी प्रधानमंत्री मोदी से ही जुड़ी है। प्रधानमंत्री मोदी ने कल विपक्षी राज्यों से पेट्रोल और डीजल पर वैट कम करने की अपील की थी। उन्होंने इस संदर्भ में महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, केरल, झारखंड और तमिलनाडु का नाम लिया था। आज कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों का जवाब आ गया इस पर। आप इसे तीखा पलटवार भी कह सकते हैं, क्योंकि तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव केसीआर के नाम से मशहूर हैं। उन्होंने कहा कि राज्यों से टैक्स घटाने के लिए कहने पर प्रधानमंत्री को शर्मानी चाहिए। उन्होंने कहा कि उनके राज्य में वर्ष 2015 से ईंधन टैक्स में कोई बढ़ोतरी नहीं की गई। केसीआर ने कहा कि राज्यों से कहने के स्थान पर केंद्र को टैक्स में कटौती कर देनी चाहिए, वो क्यों नहीं करता? केंद्र न सिर्फ टैक्स बढ़ाए हैं, वह सेस भी एकत्रित करता है। अगर आप में हिम्मत है तो बताएँ कि टैक्स क्यों बढ़ाया गया। ये केसीआर के शब्द है, मैं सिर्फ पढ़ रहा हूं। एक शब्द पश्चिम बंग, एक जवाब पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की तरफ से भी आया। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूरी तरह एक तरफा और गुमराह करने वाला भाषण दिया। उनके द्वारा पेश किए गए तथ्य गलत हैं। हम पिछले तीन साल से पेट्रोल और डीजल के प्रत्येक लीटर पर एक रुपए की सब्सिडी देते आ रहे हैं। हमने इस मद में 1500 करोड़ रुपए खर्च भी कर दिए हैं।
इसके आगे उन्होंने कहा कि केंद्र के पास हमारे सत्तानवे हजार करोड़ रुपए बकाया हैं। जिस दिन हमें आधी रकम में मिल गई, अगले ही दिन हम पेट्रोल और डीजल पर तीन हजार करोड़ रुपए की सब्सिडी दे देंगे। मुझे सब्सिडी से कोई समस्या नहीं, लेकिन मैं सरकार कैसे चलाऊंगी। महाराष्ट्र के सीएम उद्धव ठाकरे का बयान हमने कल ही आपको बता दिया था। इस पर पेट्रोलियम मंत्री हरदीप पुरी का ट्वीट आया। उन्होंने लिखा कि महाराष्ट्र सरकार पेट्रोल पर बत्तीस रुपए पंद्रह पैसे टैक्स लेती है, जबकि कांग्रेस शासित राजस्थान में उनतीस रुपए दस पैसे वसूला जाता है। लेकिन उत्तराखंड में सिर्फ चौदह रुपए इक्यावन पैसे और उत्तर प्रदेश में सिर्फ सोलह रुपए पचास पैसे ही टैक्स लिया जाता है सरकार की तरफ से सूबे की। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र सरकार ने 2018 से अब तक ईंधन पर टैक्स के रूप में उन्यासी हजार चार सौ बारह करोड़ रुपए इकट्ठा किए हैं और इस साल तैंतीस हजार करोड़ कमाने की उम्मीद है। क्यों नहीं वो लोगों को राहत देने के लिए पेट्रोल और डीजल पर वैट कम कर रहे? ये मंत्री जी का सवाल था। तीसरी सुर्खी मायावती से जुड़ी है, उत्तर प्रदेश से संबंधित है। काफी दिनों बाद बसपा प्रमुख मायावती ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। आरोप लगाते हुए यूपी विधानसभा चुनाव 2022 का जिक्र किया। मायावती ने कहा कि यूपी चुनाव को हिंदू मुस्लिम रंग देने के लिए बीजेपी सपा की मिलीभगत रही। बीजेपी की सत्ता में वापसी की जिम्मेदारी समाजवादी पार्टी और उसके मुखिया की है। समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने भी कल मायावती को निशाने पर लिया था। उन्होंने कहा था कि मायावती ने अपने वोट बीजेपी को दिलवा दिए, अब वो इंतजार कर रही हैं कि बीजेपी उन्हें राष्ट्रपति बनवाएगी या नहीं। इसका जवाब भी आज बसपा सुप्रीमो ने दिया। उन्होंने कहा कि सपा लोगों को बहका रही है, मैं राष्ट्रपति नहीं बनूंगी, मैं साफ करना चाहती हूं, मैं यूपी की मुख्यमंत्री और देश की प्रधानमंत्री बनकर ही देश की सेवा कर सकती हूं, लेकिन राष्ट्रपति बनने का सवाल पैदा नहीं होता। बसपा को अगर मुसलमानों ने वोट दिया तो मैं मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री भी बन सकती हूं। ये मायावती के शब्द थे। सुनिए उन्होंने और क्या कहा।
ये किस्म किस्म की अफवाहें फैलाने से बाज नहीं आ रहे हैं, जबकि अब तो इनको अपनी बचकानी व घिनौनी राजनीति बंद करनी चाहिए। इसके साथ ही इनको मैं ये भी बताना चाहती हूँ कि इसमें भी कोई संदेह नहीं है कि यदि उत्तर प्रदेश सहित पूरे देश में खासकर दलित, आदिवासी, पिछड़ा वर्ग, मुस्लिम व अपर कास्ट समाज में से गरीब तबका भी बीएसपी में जुड़ जाता है तो फिर ये लोग बीएसपी की मुखिया को पुनः यहाँ यूपी का मुख्यमंत्री बना सकते हैं। और इतना ही नहीं, बल्कि आगे चलकर देश का प्रधानमंत्री भी बना सकते हैं, क्योंकि इन वर्गों के वोटों में बहुत बड़ी ताकत है।
अगली सुर्खी भी यूपी से ही है। यूपी पुलिस ने Ayodhya में दंगा फसाद की बड़ी साजिश को वक्त रहते नाकाम करने का दावा किया है। कुछ शरारती तत्वों ने जालीदार टोपी लगाकर आपत्तिजनक पर्चे और मांस के टुकड़े धार्मिक स्थलों पर फेंके। सौहार्द को बिगाड़ने की साजिश रचने वाले सात आरोपियों को पकड़ लिया गया है। मास्टरमाइंड का नाम है महेश कुमार मिश्रा। उसने कबूल कर लिया है कि वे सभी दिल्ली के जहांगीरपुरी में हुई हिंसा से नाराज थे। पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज भी जारी कर दिया है। Ayodhya के एसएसपी शैलेंद्र पांडेय ने बताया कि इस घटना में 11 लोग शामिल थे। मुख्य आरोपी महेश मिश्रा था। उसने अपने साथियों के साथ घटना को अंजाम दिया। फरार चल रहे चार अन्य आरोपियों को भी जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। सुनिए कप्तान और क्या कह रहे हैं।
घटना को अंजाम देने के लिए पूरी प्लानिंग के बाद जो घटना को अंजाम देने के लिए जो लोग गए थे वो आठ लोग गए थे और चार मोटरसाइकिल पे जिनको लीड महेश मिश्रा कर रहा था और जैसा कि सर ने बताया आपत्तिजनक पोस्टर और आपत्तिजनक वस्तु वहां फेंकी गई और प्राप्त सूचना पे तत्काल पुलिस टीम इसमें एक्टिव हुई और इसमें साक्ष्यों को संकलित किया और साक्ष्य संकलित करते हुए पूरे चेन ऑफ इवेंट्स को कनेक्ट करते हुए इन सभी को गिरफ्तार किया गया है, सातों लोगों को।
आखिरी सुर्खी बिहार से है। आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने हज हाउस में इफ्तार पार्टी दी। जनता दल यूनाइटेड की इफ्तार पार्टी में तेजस्वी यादव और तेज प्रताप दोनों पहुंचे। एक हफ्ते के अंदर ये नेता विपक्ष तेजस्वी यादव और सीएम नीतीश कुमार की दूसरी मुलाकात है। इससे पहले आरजेडी की इफ्तार पार्टी में मुलाकात हुई थी इन दोनों की। इफ्तार में एक दिलचस्प तस्वीर भी सामने आई। कल तेज प्रताप ने जीतन राम मांझी की पार्टी पर उन्हें बदनाम करने का आरोप लगा दिया था। दोनों तरफ से तीखी बयानबाजी हुई थी। आज इफ्तार पार्टी में दोनों एक दूसरे के बगल में बैठे नजर आए। पत्रकारों की तरफ से जब सवाल पूछे गए तो सीएम और नेता प्रतिपक्ष दोनों का जवाब एक जैसा था, इसका राजनीति से कोई लेना देना नहीं है, दोनों नेताओं ने कहा।